मतुरा के थाना शेरगड के अंतरगत आने वाले ग्राम ओधुता से जहां पर अचानक दो अलग-अलग स्थानों पर ग्यों की खड़ी फसल में आग लगने से ग्राम में हल्चल सी मच गई आग लगने की सुचना पाकर ग्राम के सेक्लों लोग अलग अलग आग के स्थानों पर आग पर काबू करने वाले साधनों के साथ पहुंचे वहाँ पर बड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया जिसमें की कड़ी मशक्कत के बाद भी लाखों की खड़ी फसल जलकर राख हो गए वहीं मीडिया से बात करते हुए ग्रामीडो वक्हे स्वामियों ने इसे बिजली विभाग की लापरवाही बताया और जरजर बिजली विभाग के तारों को लेकर और आए दिन फाल्ट की समस्या को लेकर भी बिजली विभाग को अवगत करा चुके हैं लेकिन कोई सुनता ही नहीं बात करते हुए दयाराम मम्ता भगत सिंग दुली ने बताया कि हमारी फसल बिजली विबाक की लापरवाही से जली है लाइन से फाल्ट हुआ है जिससे फाल्ट की अगनी ख़ली फसल में जाकर गिरी है जिससे फसल जलकर राख हो गई जिसमें तेज सिंग सन अफ बाबू मुखिया की दो बीगा से अधिक और दूसरे स्थान पर महावीर सन अफ गोपाल की एक बीगा फसल जलकर राख हो गई लोगों ने आपको बुझाने की कली मशक्कत की लेकिन आग इतनी भयानक थी कि काबू करते करते लाखों के फसल राख हो गई इसकी सुचना पाकर नजजी की पुलिस चोकी इंचार्ज वडायल 112 कुछ समय बाद मौके पर पहुँचे लेकिन समाचार लिखे जाने तक बिजली विवाग का कोई जिम्मेदार अधिकारी करमचारी नहीं पहुचा था अब क्या मानते हैं मतलब अच्छा जब लाइन पंद करनी चाहिए तोड़ी वोड़ी वोड़ी तोड़ी वोड़ी जरूरी है गरों में विजली गाहों में देना खेत की जब लाइन अलाग हो चुकी है तोड़ी कितना फशलती है यह संधिंग कितने कशन होगा समधिंग किया नामे आपका कौन से आप है यह जो आग लगी है यह मतला किस्छे लगी है कैसे लगी है इसका पता तला अच्छा ट्रांस्फारम का तार है उसमें फोल्ड हुआ उससे लगी है उसका तार टूटके गरा क्या हुआ था अच्छा-च्छा कितनी फसल थी यह एक भी के सम्धिंग है तो पूरी जल के राक हो गई है तो इस पर मतलब आपको सूचना कैसे लगी कि इसका फोल्ड हो गया मतुरा से अमित शर्मा के रिपोल्ड नियो जब भारत